कैथलिक लिस्या की मसीही तिलीम क्या है जानेंगे इनको और भी करीब से हमारा खास करिकरम कैटिकिस्म आउप्दा कैथलिक चर्च में जहे शुकी अब सिप्रार्थना के लिए प्रफजी इसी तेरा तनवा तेरी शुक्र कर देहां जो तुसी साड़े ते प्रगट कीता है ते साड़े समय तक साड़े लएई संभाल करे किया है कलीसे अद राही इना गलानू समच्छन देविच प्रफजी तेरी आत्मा साड़े मादत करे आपने आत्मा नाल पर पूर कर तेरी रोश्णी नाल सान। पर पूर कर तक यसी जो कुछ भी सोच्छिये विचार करिये एदे राही सान। आत्मी तोरते हुद्नती प्राप्त करन लए प्रफजी तेरे बारे जानन लए तेन। होर जादा प्यार करन लए तेरे नाल वफादार रहन दली ए सान। मदद देवे असी प्यारे प्रफु अज एस वचन नो सुननवाले सब लोकान। प्रार्तना भवन टीवी तराही ओनलाइन दराही ते यूट्यूब दराही जो भी एस सुननगे एस उते विचार करनगे उनना सब दली प्रार्तना करदे हा कि तेरे आत्मा उनना दी अगवाई करे ते समच्छन लई स्विकार करन लई वनना दी मदद करे असी ये मंग दे हम आपने प्रफु येश्यमस्यद राखीम आमेन प्यारे असी यही सोच रहा सी पिछले कई दिनां तो असी सोच के आ रहा है कि पाक तसलीष खुदा दे होली ट्रिनिटी दे मोस्ट खोली ट्रिनिटी इस पाक तसलीष खुदा दे बारे जेडे प्रगटावा जो रेवलेशन सानु मिलिया है उस दी संबूर नदा सी वेखिया येश्यमस्यद राखी ये प्रगण होया है अते उसनो समच्छन दे विचे पवितर आत्मा साड़ी मदद करदा है प्रगटावा ता प्रफु येश्व ने कीता है ते प्रफु येश्व पवितर आत्मा खुदा बापतिनाल एक है ये सच्चियाई साड़े ते जो प्रगड कीता है इसनो समच्छना कि थोंदक कसी समच्छ सकते है उद थोंदक समच्छना अते उस समच्छ दे मताबिक साड़े जिन्दगी दी जो हर हिस्सा है इसनो आगे ले चलना है विश्वास दे जिन्दगी ये साड़े सारा जीवने नाल जुडिया है ते पाक तसलिष खोदा ये ट्रायन गॉड्ट ठ्रिनिती के साथ जो संबंद है साड़े जिन्दगी दे हर हिस्से विच है ते इस करके ये जो सच्याई है इसनो किस तरीके दे नाल साड़े नाल सांज कीता जा सकदा है किस तरह जो रिजूल लोकानो समझ में आया जो इना पैदानो जो गुपत रहा है जो परगड होया है पर हुएशु ने परगड कीता पवितरात्मा उस दे समझ सानो दिन्दा है कलीजिया न दिता है तो एजो समझ है ये कलीसिया दे सारे लोकान्द लई है ये खजाना है अते इस खजाने दे विचों लोकान तक इना नो पहुंचावना आत्मा दी परपूरदा विच जो जी नांदी परभूने ज़्यादा समझ दिता है नदी एजमावारी है कि ओconom लोकाएं तक ये सचाई प्रगट करना ताकि जेडे चीजाओं ते शानु विशवास करना चायदा है असी उसनु विशवास करना है विशवास ते राही इंसाने नेक सिद्दगी ता जान्दा है ते खेडियां चीजां आते विश्वास करना है तो ये जो सच्छाई है जो विश्वास करन योग है ते ये जो प्रगटावा कलीस या किस तरीके तनाल साधे सामने पेश कीता है ऐसी ओदे बारे सोच दे हां शुरुमात विचे सानु पदा है बाप बेठे ते रूपा आक दे नाम दे विचे बबतिस्मा दे अंदले हुकम जारी कीता प्रभु येशु ने चेले आनु दिता जावो जाके सारिया कौमानु चेले बनावो उनानु जो में तो आनु सिखाया है उनना सब गला उनानु सिखावो थे वनानु बाप बेठे यते रूपा आक दे नाम दे विचे बबतिस्मा देवो तो ये पाक तस्लीस दे जो प्रभड़ु येशु अपने चेलेअं दे सामने रिखिया उधे नाल एक हुकम है की है जाके बबतिस्मा दो तो बप्तिसमे दे विच खिस तरह होना? बाप बेठे ते रूपाक दे नाम दे विच उना ने बप्तिसमा देना है या पाक तसले सको दा दे विच इनसान नो शामल कराओंदा है प्रफियेशों ने जिस तरह निकोदेमस न दस्या जेदों दक पानी अते आत्मा नाल दुबारा जनम नहीं लेंदा है तुसी सुर्गराज दे विछ नहीं जा सकता है इनसान दली जिरूरी है तो ये बप्तिस में दी पानी दे उते जो आत्मा कम जो दो करदा है साड़ा नवा जनम होंदा है तो उस वेले बाप बेठे दे रूपदाक दे विछ साड़ा जो जीवन दी शुरुआत होंदा है तीसी करके पाक्तस लिस खुदा दे बारे सिख्या जो शुरू कीता कलीसिया दे विछ ओ बप्तिस में दे तैयारी वास्ते सी जड़े लोकी बप्तिस में लेना चाउंदा सी उन आनो इस पेद दे बारे समचाउंद लेई इस्तमाल कीता सी संद पाउलस अपने चिटी दे विचे कुरिंद दे लोकाने लिख दे होए एफेजस दे लोकाने लिख दे होए ये गल दसवेगा ते अपने चिटी दे आखिर दे विचे दों बरकत देंदा है आशिश देंदा है उस वेले खुदा बाप ते बेठे ते रूपाक दा नाम मतलब खोली-खोली कलीस यानों ये समझ में आऊंदा है कि पाक तसलीस खुदा है एक खुदा बाप बेटा ते रूपाक है बप्तिसमय दे वेले अपने विश्वास दी प्रगटावा करना है खुदा बाप उते अपने विश्वास दी प्रगटावा करना है खुदा बेटा उते अपने विश्वास दी प्रगट करना है खुदा रूपाक उते अपने विश्वास प्रगट करना है अते एक खुदा है एक खुदा बाप बेटे अते रूपाक एक खुदा विच तीन शक्ष पावे जिसी तरह असी सोच सकते हैं नो पेद इसी करके मिस्टरी इसी करके कहिंदा है क्योंकि असी साड़ी दिमाग नो खर्च के असी इसनो पूरन तवरते नहीं समझ पाएंगे सानु समझन दिली ये अज़ान होवेगा जेकर असी अपने जो जीवन है इन्सान दी जो जिंदगी है औह खुदाद सुरूब है ज nhất समझे हा तो सानु समझन वे आएगा खुदाद सुर्वब इंसान है तो इनसान अखिला नहीं जीवेदा है ते प्रुफुन ये कया है की ये चंगा नहीं है की इंसान अभा रहे ते इसी करके उस दिलेओ एक जीवन सात्य दिता है ते आत्मी अत्य आउरत आपस दे विट ज़ो हम देखे एक दूज़रे देल औना दे दिल विच प्यार हो गया है तो ये प्यार परमेश्वर दे प्यार औना दे विच जो निक्षिब्ट सी औना दे विच जो पाया सी उसे कारण ओ एक दूज़रे नो प्यार कीता है अते ओ प्यार इनसान दे प्यार ओ पूरन नहीं है पर परमेश्वर दे प्यार जो है ये पूरन दा दे ओपर पूरन दा है तो इसी करके जो जिस तरह पाप बेठे ते रूपाख आपसी प्यार दी एगदाई ए संगठन दे विचे रहन दा है इसी तरह ही इनसान भी परमेश एक दा एक परिवार दी तरह है तो पाक तसलिए इस खुदा एक परिवार दी तरह है तो आसी जदो ए सिमिलारिटी रख देखां तो ए भी आद रखना है कि ए खुदा जो अन्क्रियेटड है इंफिनिट है परफेक्ट है मतलब खुदा दे विच पूर नदा है ते साड़े विच अपूर नदा है असी पूरा नहीं हां तो इसी करके जदो उसी ए चिन ये निशानियां देंदे हां उसनो लिटरली उसी तरह आसी समझ नहीं सकनगे इसी करके मैं बोला ये पेद है इसनो समझ दलई खुदा स्वानू रोशनी दिमाग विच पावेगा ताई असी सम कलीजिया दे शिखियादे ख्लाफ चलनवाला बन जाएगा बहुत लोगां दले एक खतरा मन चुका है तियो बहुत सारे लोग ऐसे सोचता ही कि खुदा किस तरह हो सकता है तिन व्यक्तित परसनालिटिस कैसे हो सकता है कि वो एक इस हो सकता है तो प्रbn SHOR तानू इसने बार सिखिया देंदे हो ये मेरे मनविच आउन बाले ये गल है जो कलीजिया वलोम ये घौशना किता छीज नहीं है पर कुछ साइंटिस लोका ने जो ये साध्र सामने पेश किता है कि इनसान के अंधर जो सेल हे बेसिक जो सेल है जिसनो लामिनिन किया जानना है उड़ा जो कतना जेड़ी है वह तिन रैस तिन चीजान डेनाल बनिया हुआ है अते ओदा जो चिंड है इसी तरही सलीव दे तरह उट धी एक तिन जो लाइन है ये जुड़िया हुआ है तो देर आखी जो विश्वासी से निस्जानी साड़े बेसिक सेल्द विछ पाया गया है जिस तरह वो एकदाविछ रहना है ते सलीब दी निशानी है ते मुक्ती दा जो चिन है पाक तसलीष दी निशानी है तिन जो लाइन है यह दे ताही तो यह दे बारे साइनडिस लोग ही जो विश्वासी साइनडिस लोगे शायद ज्यादा चानन पाव थगंगे पर मैं इस करके किया है कि परमेशुर्दे सुरूबते इनसान जो बढ़िया है असी अपने जीवनवल जो दो देखेगा उस पाक तसलिश खुदा नो समझ सकते हैं फर फिर भी कलीसिया साड़े सामने इस पेद नो किस तरह कौन है खुदा बैटा कौन है खुदा रूपा कौन है अते वे दुरीनो अलग हए पर एक है त्यन है पर एक है एक दा विछ तरित्व है तrit्व ने बिच एक दा तिन एक खुदा दे बारे जिदो सोचदा है ये संदनी एलिसबत आफ तर ट्रिनिटी पाक तसलिस खुदा दे संदनी एलिसबत वो कहन दी है जिदो मैं एक तरीत्व के बारे में ने सोचदे हाँ मैं एक खुदा दे बारे मेरे विचार चल जन दा है जिदो मैं एक खुदा दे बारे सोच दे हां कि मैं तिन विक्तित जो है बाप बेटे रूपाग दे बारे ये जो मिस्टरी है जो पेद है ये इनसान दी बुद्धी दे विच्छ समारन वाली चीज नहीं है इस गलनों असी मानना पवेगा और विश्वास दे विच्छ उसनों स्विगार करना पड़ेगा क्योंगी असी केवल सुर्ष्टी हां साड़े समझ थोड़े है तो पर फिर भी परमेश्वर दी महर है उस दी प्यार है कि उसने इस महान पेद साड़े सामने रख दिता है कलीसिया दे राखी युगान युग दुनिया दे अंद तक इस सच्छाई साड़े सामने पेश करदा है तो इसनों इसी करके निडर स्विकार कर सकता है क्योंगी कलीसिया अपने अधिगार जो परफू ये शूतो मिलिया है उस अधिगार दे नाल सानों ये सिखिया दिन द लो इस सच्छ कई गया दिदी कैथילिक तलीम जो सिखिया सान दिन दा है वो सारों इसी तरह दस्दा है तो पहले कई संजूरी दे विच दो तीन तीना सिद पहले संजूरी दे विच ये बबदित मैने बारे जो सिखातार ऋना दो दो निस्वासी पहला बबतिसमें तुम पहला जो तेयारिया हुदा है बबतिसमें तुम पहला जो सिख्यावा है प्रार्थनावा प्रफिएशमसी दबारे खुदा बाप दिविश्थ अबारे जो बेसिक जो टीचिंग से सिखिया है वो सिखाऊन ते बाद बबतिसमा स्विकार करन ते बाद इसनों होर जादा धुंग्याई दे विच्छ समझाऊन दले यो कोशिश की ता तो इसी तरह ही ये जो शब्द है असी जेड़े सच्चाई दूसरे इंत पहुंचाऊन दले ही शब्दनों बौलीनों इस्तमाल करदा है इसी तरह कलीजिया ये शब्द जो फिलोसाफिकल जो विदावान लोकाने जो आप उस समय दे विच्छ जो इस्तमाल करदा ही वो सबस्टेंस, पर्सन, हाइपोस्टांसीज, ते रिलेशन, एखो जिखां चीजां देना ही, ये तरी एग खुदा दी, आपसी प्यार, आपसी संबंद, उस दी एग दा, ते उस दी तिन रहन दा, इस दे बारे, ओ समझान दले कोशिश कीता, ते इसनों एक नवी मतलब देता ह ये शब्द है, ये कनवे करदा है, इनो सिखाओदा है, कि नवी चीजां दे विच, ये पहले सदी दे विच जो काउंचल, कलीज या, विदमान लोग इकटे होके, इसनों इस्तमाल करके अनों सिखाओदा है, सबस्टेंस मतलब जो अंदर ली इन जो सीज है, ये एको है, जो एको सबस्टेंस है, सबस्टेंस जो है एक ही है, वेगे वीच कोई अंदर खुदा बाप बेटे इरुपाग जो कोई अंदर नहीं है. को सबस्टेंस है ते इस ते नाल असी ये देखेगा कि पर्सन पर्सन मतलब व्यक्ति है खुदा बाप एक व्यक्ति है खुदा एक खुदा है पर एक खुदा विच असी कहने हां कि तिन शक्ष है अथे तिन शक्ष खुदा बाप है अथे खुदा बेटा है अथे खुदा रूपाक है तो ये तिन विक्तित है पर इस तिन विक्तित को एक हैपोस्टासिस यानि इनान दी आपसी एहो जिखा एकता है इकाट है कि ओनान दे विच अलग अलग सबस्टेंस है ही नहीं मतलब ओ सब बराबर एक दा विच एक सबस्टेंस एक खुद सीज़ देना अंदर कोई भेदभाव नहीं है सिर्फ इतना यह भेदभाव है कि खुदा बाप जो है वो बाप है पुद्टर दे करके वो बाप है पुद्टर जो है पिदा तुम उत्पन हुंदा आदी तो ही या शुरू हों तो या हमेशा रहन वाला है ते ए खुदा जेदों तो खुदा है मतलब हमेशा यह पुद्टर पुद्टर है ते आत्मा पवितर आत्मा बाप बेठे तुम उत्पन खुदा तुम उसी वेखिया सी की इस्टेर्ण ते वेस्टेर्ण जो ट्रडिशन कहेगा कि एहरू पाक खुदा बाप तुम उत्पन हुंदा है ते वेस्टेन ट्रडिशन बोलेगा खुदा बाप अते बेठे तो उत्पन हुंदा है सब कुछ खुदा बाप तो क्योंगी इसी करके रिजुलान दे कलमे विचे सी ये पढ़ दे हां कि इम इश्वा इम्यान रखता हां खुदा बाप जिड़ा सारी चीजान दे सरजन हारा है स्वर्ग अते अस्मान अते जमीन नो पाइदा करन वाला तो बाप नो इसी करके बाप केंदा क्योंगी ओदे कोलों ही सब कुछ पाइदा हुदा है अते बेठा पुत्तर जो है वो सब कुछ कुछ नो मुक्त करन वाला है तो इसी करके पुत्तर देवारे सी वेकता है रुजुलांद कल्मी विच असी पढ़ देहां कि किस तरह ओ मानव जादिनू सारी स्रिष्टीनू मुक्त करन लई पाब दी विच्चों शितान दी कब्जय विच्चों छुड़कार देन लई किस त आत्मा पवित्र आत्मा सब कुछ नू नवा बना उन वाले आत्मा है तो इन आंदे विच्च अंदर होई नहीं तो इस करके यह जो शब्द इस्तमाल किता जन्दा है कि सबस्टेंस है पर्सन है ते हाइपोस्टासिस है ते रिलेशन है इनके आपसी की संबंद है रिलेशन तो खुदा बाप बेठे यह ते रूपाक हिना दे इसने बार समझाओंदा है ते सिखिया यह चीजा यह शब्द इस्तमाल करके बब्तिसमा लेन वाले लोकानों समझाओंदा सी पर यह भी गल समझना है कि यह साड़ी समझ तो परे है पिछे भी में किया है किस तरह संद अगस्तिन नो यह दर्शन होया समंदर दे किनारे छोटे बच्चे समंदरी पानी नो टोये विच परके खदम करन दवारे दसिया ते अगस्तिन ने किया है कि यह किदा हो सकते नो किया जो तुसी सोचदा है कि खुदा पाक तसलीष खु देव उपर है तो इसे करके आसी एस गाल नो आजी समचना की सबस्टेंस इस दा एसेंस या उस दा नेचर खुदा दा एको है ते जो परसन और हाइपोस्टेसिस ये इना दी आपसी संबंद पिदा, पुत्तर, पवितरा आत्मा देव इस नो डिस्टिंग्विश और अलग अ आपसी संबंद ये सानो शमचाओंद ले इना शब्दानो इस्तमाल कीता जान दा है मतलव कलीसिया शुरूतों सानो ये सिखिया देंद ले ये शब्द इस्तमाल कीता जो पवितरा आत्मा उनानो प्रेरना देके दिता है अजिए उस दी मतलब सानव समझाऊंदा है कि पाक तसलीष खुदा एक खुदा ये दे विच तिन शक्ष है एको खुदा है पर तिन शक्ष है बाप है बेटा है रूपा के अजिए तिनों अलग अलग खुदा नहीं एको खुदा है खुदा बाप भी खुदा बेटा भी खुदा रूपा भी खुदा पर एक खुदा आपसी प्यार दी एक दा दे विच एक ही सबस्टेंस दे विच रहनवाला एक ही सोभाव दे विच तो एक ही एससेंस पे ही होगा कि एक ही सोभाव दे विच्छे रहनवाला खुदा है असी उस खुदा नो मन दे हाँ उस ती महिमा कर दे हाँ उस ती आराथना कर दे हाँ अब असी प्रार्थना कर देगी कि परमेश्वर ने जेडिया सच्छाईया साड़े सामने कलीसिया जराही दिता है इन आनू असी समझ के अपने जिंदगी कुंकि ए सच्चाई है जिस्ते ओपर कलीसियाई विश्वास नू सारी किता गया है तो ये प्रगटावा होर किसी नहीं प्रभू येशु अते पवितर आत्मा साधे ते प्रगट किता है तो ये प्रगटगी ता गया है तो इसनों असी होना पीडियों पीडियों लोगानों असी सिखाना है समझाना है ये जमवारी कलीसिया दी है जिदे बीचे तुसी सारे है तो आटे भी जमवारी है तुसी ये नो समझे अपने बच्चे आनों अगले पीडियों ये समझाना असी इसी करके प्रारतना करिया प्रभुजी इसी तेरा तनवाद करदे हैं तेरा शुकर करदे हैं तू बड़े महरबान ते दिया लुए क्योंगी जो पेद साड़े समझ तो परे हैं इसनो साड़े तक समझाओन दलई अना शब्दा अना सब्छे जान इस्तमाल करके तो साड़े लवल तक नीचे उत्तर के आऊ दा है तो सानू जम्झा ओंदा है कि असी मैन्नी है कि तु ही कल्ला परमेशर है तु ही कल्ला खुदा है ते तनो मनना तेरी अराथन करना ते नो प्यार करना यही साड़ी पलाई है प्रफजी अज दे बजन सुनन वाले इस सुते विचार करन वाले खुना दे परिवार, खुना दे जगा कर खुना दे कम दे जगा हर जगा दे विचे प्रफजी तेरी मौझूदी होई पाक तसलिस खुदा दे मौझूदी दनाल पर पूर कर अते खुदा बाप दे प्यार अते प्रफजी प्रफजी पैदा कर पूरी खुद्रत वाले खुदा बाप दे बेठा दे रुपाक दे आशिश तोड़ेते होवे आमेन जहिए शुकी झाल प्रफजी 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 अजुदा leadership कर दे डाल